Hi everyone, this is me Supreet and once again welcome you all to my channel आज की वीडियो में मैं शेर करने वाली हूँ मेरा विंटर स्किन केर रूटीन आपकी बहुत सारी रिक्वेस्ट थी कि पहले मैं आप लोगों के साथ विंटर स्किन केर रूटीन शेर कर दूँ विंटर स्किन केर मौनिं रूटीन और विंटर स्किन केर इवनिं या नाइट रूटीन की काफी रिक्वेस्ट थी तो आज का वीडियो कंबाइंड है मैं अपना जो रूटीन मैं फॉलो करती हूँ वह आपके साथ शेर करूँगी कौन से प्रॉडक्स मैं यूज करती हूँ कौन से डी आईवाई यूज करती हूँ कौन सी होम रेमिडी यूज करती हूँ विंटर स्किन केर के लिए फेस और बॉड़ी हांड आड फुट केर के लिए तो वीडियो को पूरा जरूर देखें because आपका full head to toe winter body care routine हो जाएगा अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे क्योंकि hair को छोड़के मैंने बाकी सारी चीज़े include की हैं क्योंकि hair care के लिए एक separate video आएगा तो उसके लिए channel को देखते रहें तो सर्दियो में सबसे जादा problem होती है skin का रूखा हो जाना skin इतनी जादा flaky हो जाती है कि flakes निकलने लगते हैं skin पपड़ी पपड़ी जैसे निकलने लगती है गाल फटने लगते हैं हाथ लोगों के कभी कभी swell up हो जाते हैं dead skin निकलती है बहुत सारी severe severe problems हो जाती है क्योंकि हवा इतनी ठंडी होती है कि skin का moisture वो फटक से चुला लेती है तो ऐसे में कौन सा skincare routine आप follow करें ताकि आपकी जो skin है पूरे winters में अच्छी तरा से hydrated या moisturized रहें वो आपके साथ अभी शेयर करूंगी उससे पहले आपको एक बात यह भी बता दू कि अभी जैसे winter skincare series चल रही है तो उससे related बाकी के वीडियो जैसे winter का face wash, winter के face cream, winter के makeup products कौन से use करने है, कौन से नहीं करने everyday makeup tutorial यह 5 वीडियो अरड़ी मेरे चैनल के उपर आप है so make sure कि आप उन वीडियो को जरूर देखे और अभी winter के और बहुत सारे वीडियो आने बाकी है तो उसके लिए चैनल को subscribe करके bell icon को press जरूर कर ले और मुझे comment करके भी बताएं अगर आप एक नए subscriber है, so अभी presently मैं रहती हूँ मुंबई में, अब मुंबई में बहुत जादा थंड तो नहीं पड़ती लेकिन मैंने अपनी यांग एज बताई है पंजाब में और पंजाब में temperature बहुत ही जादा drop होता है, डेली, north side, like UP, पंजाब में थंडी बहुत जादा पड़ती है, so वहां पर मैंने अपनी यांग एज में कौनसे DIYs किस तरहां से मैं follow करती थी, वह भी include किये हैं, क्योंकि उनको मैं अभी भी follow करती हूँ and they are very very helpful, so इसलिए, इस वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखे, जानने के लिए DIYs और मेरे winter skincare routine के तो चलिए, वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, face care के लिए face wash के लिए, currently जो मैं product यूज कर रही हूँ, वो है Neutrogena का deep clean foaming cleanser और उसके साथ spa wake का moisture solution face wash, so actually मैं ये दोनो products alternatively use कर रही हूँ अगर आपने मेरा top 5 face washes वाला video नहीं देखा है, तो you can go and check why I am using these so ये best है winters के लिए and मैं दोनों को compare करने के लिए, दोनों को alternatively use कर रही हूँ, तो just see की कौन सा best result देता है, but till now मुझे दोनों ही काफी अच्छे लग रहे है उसके माद face को wash कर लेने के बाद, face को skin को hydrate and moisturize करने के लिए, मैं use करती हूँ मेरा ये DIY glycerine solution जो कि आपने अगर glycerine का video नहीं देखा है 7 ways to use glycerine inventors तो उस video को जाके चेक कर लें उसमें आपको पता चल जाएगा कि ये कैसे बनाना है और इसको मैं use करती हूँ अब ये जो है morning में जब मैं use करती हूँ इसको तो बहुत कम quantity लेती हूँ सिरफ 1-2 drops and that's it morning के routine के टाइम पे मैं सिरफ 1-2 drops ही अपने face के ओपर apply करती हूँ और face cream के लिए उसके बाद भी अगर मुझे लगे कि skin अभी भी dry है तो मैं use करती हूँ ये saffron radiant cream अगर आपको face cream में और साथ options देखने हैं तो आप मेरा face cream का video चेक कर लीजिए उसमें बहुत सारे wide range of options मैंने बताये हैं जो कि आप winters में use कर सकते हैं अब चलते हैं body के लिए ये mostly मेरा morning का routine है सिरफ इतने ही products ये सिरफ skincare routine की हम बात कर रहे हैं अगर मैं कहीं बहाँ जा रही हूँ तो sunblock add करती हूँ नहीं तो घर पे रहती हूँ तो sunblock add नहीं करती body के लिए winters में मैं use करती हूँ Dove का deep nourishing body wash क्योंकि ये skin को hydrate करता है जो soap हो वो skin को बहुत dry कर देता है skin का जो regular moisture है उसको भी तो winters में अगर आप soap को switch करना चाहते हैं किसी affordable body wash के साथ तो Dove is a good option to go with because they said to be you know 3 4th moisturizing formula so ये skin को काफी hydrate करता है अब उसके बाद body wash के बाद body को hydrate मैं यूज करती हूँ Wadi Herbals का Aromatherapy Body Oil Now last year actually मुझे इस product के बाद मैं नहीं बता था तो 2 सालों से तो मैं अपना DIY खुद body oil बनाती थी जिसमें मैं coconut oil और lavender oil और almond oil को mix करके अपने लिए एक body oil बनाती थी लेकिन अभी जब मुझे internet के उपर ये दिख गया नाइका के उपर मुझे ये product दिखा तो मैंने इसको try करने की सोची क्योंकि इसके ingredients काफी similar थे उसे DIY body oil से जो कि मैं खुद घर बनाती थी मैं आपको बता देती हूँ एक बार इसके ingredient कौन से है इसमें है pure almond oil इसमें है aromatic lavender essential oil and silverwood oil इसके ingredients exactly same थे तो मैंने सोचा कि मुझे ये product ट्राइक करना चाहिए तो that's what I am using it ये एक बहुत ही light oil है अगर आप coconut oil यूज नहीं करना चाहते है या सर्सों का तेल बहुत common है north side में सर्दियों में समिज दमाल करते है आज लोग कमिज दमाल करते है कि कपड़ों पर stain आजाता है dirty हो जाते है clothes oil का जो stain है वो जल्दी जाता नहीं है so उसकी जगह पर ये एक अच्छा option है because ये थोड़ा जावा जल्दी अबजर्ब होता है skin में and ये 12 hour deadly 12 hour की mosturization देता है सुबह से मैंने इसको लगाया हुआ है and you can see because my skin is still soft my skin is so dry that if I am using regular moisturizer then you can see it on my skin here too so this is a new product and this is also quite affordable this is 120 rupees this whole bottle and this body can relax you can use it at night time so this is the next product which I use in my skin care routine because after applying this I do not need to apply any body cream now if you need body cream option for the skin then I have a new cream because I think this is price wise very good cream for the skin to moisturize if you are looking for a cream which will also moisturize the skin for 24 hours and sticky sticky or sticky so I can say that this cream is very expensive you will get in body shop you will get in the shop but their prices are over 700-800-1000 rupees so affordable range if you can manage Nivea cream or Vadi with this aroma therapy oil definitely add in your skin care routine they are very effective for winters and what is my night time routine what is my routine after taking face wash after taking face wash after taking face wash I am using my DIY this is my secret glycerine DIY I am using it on my face and for a extra moisturization I am using Hamedad Badam Rogan Shireen Almond Oil on the whole face and I also massage it under the area and apply it on the face and I also apply it on the face and this skin is baby soft if you need an affordable night cream which can work in the market expensive expensive night cream in the market please try the almond oil you don't need to spend money on different things you don't need to spend different things try it on the winter throughout the winter you will see the difference in your skin in your skin in your skin give this thing a time and they will show you the result so this was the story of the face and body now for foot care before bed apply it on your knees like I don't have a lot of issues sometimes I use this and then cover it with socks so that whatever product you have applied it on your feet you can show it on your feet with Vaseline and glycerine if you need a quick healing same if you want to keep your hands soft hands you want to make baby soft hands then Vaseline apply it on your hands hand gloves because not all your cream will fit on your bed sheet so it is better to wear gloves these are cotton gloves you don't wear woolen gloves you don't wear woolen gloves you can try it on your bed you can wear it on your bed and wear gloves and your hands and your cuticles will also be soft so these were some products and some steps which I follow for skin care routine you can see there are not many products same same things which I use in the morning and evening little things but these are all effective and I don't need to use different things I think this is enough for skin care routine I think this is enough for skin care routine I think this is enough for skin care routine we get confused and forget what to use what to do like vitamin E which is our element oil has anti-aging properties quick healing dark circles you will heal so you will have skin skin you will have flakes on your skin or fat so these products I have shared with you today my DIY home remedies almond oil home remedy and DIY these things are quite effective so try them in winter this was my winter skin care routine you can share my winter skin care routine in the comment section so I will see you in a new video then bye and comment share and share my video with your friends bye take care see you very soon